नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News, मैं हूं अंकुर पांडे। रुक करते हैं बड़ी खबर का। Mizoram के हंथियाल जिले में सोमवार को एक पहाड़ी ढलान पर पत्थर की खदान ढह गई है, जिसमें कम से कम आठ लोगों की मौत हो गई और चार लोग मलबे में दबे हुए हैं, जिन्हें बचाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। बता दें कि यह हादसा मौदड़ गांव में दोपहर के करीब हुआ है। उस समय एबीसीआई इंफ्रास्ट्रक्चर प्राइवेट लिमिटेड के मजदूर खदान में काम कर रहे थे। Mizoram के आपदा प्रबंधन और पुनर्वास विभाग के अतिरिक्त सचिव लाल हरियट पुइया ने कहा है कि खदान के गिरने के समय लगभग पंद्रह लोग साइट पर थे। जिले से प्राप्त रिपोर्टर्स का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि लोगों के इस्तेमाल की जाने वाली उत्खनन की कच्ची विधि त्रासदी का कारण हो सकती है। साथ ही जिले के एक अधिकारी ने कहा कि एक मेडिकल टीम घटनास्थल पर मौजूद है। कंबोडियाई प्रधानमंत्री हुन सेन की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। ये इसलिए ज्यादा खतरनाक है क्योंकि उन्होंने हाल ही में कई देशों के नेताओं से मुलाकात की थी। हुन सेन के कंबोडियाई के नोम पेन में दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्र शिखर सम्मेलन की मेजबानी की थी। इसमें अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन समेत चीन के प्रधानमंत्री ली केकियांग, जापान के पीएम फूमियो किशिदा, कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो और रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव समेत विश्व के कई बड़े नेता शामिल हुए थे। हुन सेन की कोरोना रिपोर्ट तब आई है जब दुनिया भर के नेता जी ट्वेंटी सम्मेलन में शामिल होने के लिए बाली पहुंच रहे हैं। ऐसे में इस खबर को लेकर सभी लोग दहशत में हैं, क्योंकि इससे पहले पीएम हुन सेन की मुलाकात कई नेताओं से हो चुकी है। फिलहाल उन्होंने अपनी सभी जी ट्वेंटी बैठकें रद्द कर दी हैं। जी ट्वेंटी सम्मेलन में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी हिस्सा ले रहे हैं। दो सौ करोड़ के मनी लॉन्ड्रिंग केस में बॉलीवुड एक्ट्रेस जैकलीन फर्नांडिस के बेल मामले में दिल्ली कोर्ट आज फैसला सुनाएगी। इससे पहले उनकी बेल पर गुरुवार को फैसला आना था, लेकिन कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया था और फैसले के लिए ग्यारह तारीख तय की थी। लेकिन ग्यारह नवंबर को दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट ने एक्ट्रेस की अंतरिम जमानत पंद्रह नवंबर तक के लिए बढ़ा दी थी। हालांकि उनकी अंतरिम बेल दस नवंबर को खत्म हो गई थी। वहीं मंगलवार यानी कि आज एक्ट्रेस की रेगुलर बेल पर कोर्ट फैसला सुनाएगी। बता दें कि ग्यारह नवंबर को हुई सुनवाई के दौरान जैकलीन भी कोर्ट में मौजूद थी। इस दौरान ईडी ने एक्ट्रेस की जमानत का विरोध किया। ईडी ने कहा कि बेल मंजूर होने के बाद एक्ट्रेस सबूतों के साथ छेड़छाड़ कर सकती हैं और विदेश भी भाग सकती हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए इंडोनेशिया के बाली पहुंचे हैं। यहां उन्होंने खाद्य एवं ऊर्जा सुरक्षा पर आयोजित सत्र को संबोधित भी किया है। इससे पहले पीएम मोदी ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन से गर्मजोशी से मुलाकात की। पीएम मोदी फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रो से भी मिले। इस दौरान पीएम मोदी ने रूस और यूक्रेन युद्ध का भी जिक्र किया। पीएम मोदी ने कहा कि मैं बार-बार कह रहा हूं कि हमें यूक्रेन में युद्ध रोकने के लिए कूटनीति के रास्ते पर लौटने का समाधान खोजना होगा। पीएम ने कहा कि पहले दूसरे विश्व युद्ध ने दुनिया में कहर बरपाया, इसके बाद उस समय के नेताओं ने शांति का मार्ग अपनाने का गंभीर प्रयास किया। अब हमारी बारी है। फिलहाल बड़ी खबर में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट के लिए आप बने रहिए TNP News के साथ। नमस्कार।